So guys we are doing bills of exchange. ठीक है, तो मैं आज आपको शुरू से लेके कुछ हद तक एंड तक भी ले जाऊँगा, कोशिश करूँगा अगर हमारे पास टाइम बचता है तो। तो सबसे पहले मैं अपनी हेडिंग डाल रहा हूँ, that is bill retain till maturity. ये हेडिंग सिर्फ इसलिए कि आपको कभी भी देखना है कि इस केस में एंट्रीज कौन सी होती है तो आपको क्लियर है। Bill retain till maturity by drawer. ठीक है, तो I am taking a question, X sold goods to Y for rupees 80,000 on 1st of April 2021. Y accepted a bill, Y accepted a bill drawn by X for 3 months. Bill met on maturity. Bill met on maturity. सबसे पहले तो लैंग्वेज को आपने समझना है। बिल मेट ऑन मैच्योरिटी का मतलब होता है बिल मेट। बिल मेट का मतलब क्या होता है? बिल की पेमेंट कर दी गई है मैच्योरिटी पे। Pass journal entries for X and Y. ठीक है, तो who is X? X is drawer. ठीक है, तो फर्स्ट अप्रैल को क्या एंट्री होने वाली है? फर्स्ट अप्रैल को पहली एंट्री होगी वाई डेबिट टू सेल्स। अस्सी हजार के गुड्स हमने सेल करे, इसकी नरेशन आ जाएगी being good sold to Y. ठीक है, नेक्स्ट इसी दिन क्या हुआ, एक्स ने बिल ड्रॉ करा, वाई ने एक्सेप्ट करा। तो वाई से अगर पैसा मिलता है तो एंट्री होती कैश टू वाई, लेकिन पैसे की जगह क्या मिला? बिल्स रिसीवेबल अकाउंट डेबिट अस्सी हजार टू वाई। बात करना, being bill accepted by Y for 3 months. अब let's, uh, let's calculate the due date, maturity date निकालते हैं 3 महीने बाद की। 1 अप्रैल के बाद 1 मई, 1 जून, 1 जुलाई, 3 महीने हो गए, 3 दिन ऐड कर दो 1 जुलाई में, तो 4 जुलाई को होगी maturity date. Bill met on maturity मतलब हमें पैसा मिल गया, तो bank account debit to B R.
eighty thousand ठीक है? Amount received on due date that's it bill met on maturity भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर ये तीन एंट्रीज हुई। अब आ जाते हैं वाई की बुक्स में क्या एंट्रीज होंगी। Y is a drawee drawee entries क्या करेगा? ड्रॉई एंट्री करेगा सबसे पहले गुड्स खरीदने की। परचेज अकाउंट कई क्वेश्चन के अंदर परचेज सेल नहीं दी होती तो आपने कंफ्यूज नहीं होना। जहाँ से क्वेश्चन बोल रहे हैं वहीं से शुरुआत करो। Purchase account debit to X eighty thousand के गुड्स खरीदे being goods purchase from X आ जाएगा नरेशन के अंदर। इसके बाद अगर हम एक्स को पेमेंट देते हैं एंट्री क्या होती है? एक्स डेबिट टू कैश या बैंक यहाँ पर पेमेंट की जगह हमने बिल एक्सेप्ट करा तो उस बिल उस लाइबिलिटी का नाम क्या गया? Bills payable it is a liability ठीक है? अब हमें किसी लाइबिलिटी की पेमेंट करनी है। सपोज़ कोई भी लाइबिलिटी पे करनी है तो एंट्री होती है लाइबिलिटी टू कैश तो चार जुलाई को हमने लाइबिलिटी की पेमेंट कर दी और उस लाइबिलिटी का नाम है bills payable to bills payable account debit to bank eighty thousand इसमें कोई डाउट है तो यू मे आस्क हाँ जी नेक्स्ट नेक्स्ट है हमारा डिस्काउंटिंग ठीक है नेक्स्ट केस है हमारा डिस्काउंटिंग वाला। सेम है सब कुछ सेम होगा। X gets the bill discounted bill discounted on first of May 2021 X bill को डिस्काउंट करा लेता है। तो अब हमने जर्नल एंट्री पास करनी है एक्स की बुक्स में क्या होंगी? फ़र्स्ट अप्रैल को एक्स की बुक्स में एंट्रीज क्या होंगी? Y debit to sales account अस्सी हज़ार की एंट्री हो गई। Next entry will be bill receivable account debit to Y अस्सी हज़ार। ठीक है, ये बिल मिलने की एंट्री हो गई। अब नेक्स्ट इवेंट क्या हुआ? फ़र्स्ट मे को बिल डिस्काउंट करा लिया। जब हम बिल डिस्काउंट कराते हैं तो बैंक हमारे अकाउंट के अंदर पैसा ट्रांसफ़र कर देता है और हमसे वो बिल ले लेता है। तो बैंक टू बी आर ठीक है। बस डिफरेंस क्या है? डिफरेंस ये है कि वो पैसा हमें कुछ कम देगा। वो कुछ चार्जेस काटेगा जिसका नाम है डिस्काउंटिंग चार्जेस। कह सकते हैं बैंक की कमीशन है या बैंक एक तरह का इंटरेस्ट चार्ज कर रहा है, ठीक है। अच्छा यहाँ at twelve percent per annum लिखना भूल गया at twelve percent per annum. तो यहाँ पे अस्सी हज़ार into twelve percent into, अब देखिए कितने महीने, ये ट्वेल्व परसेंट पर एनम है, साल का बारह परसेंट, और एक अप्रैल के बाद एक महीने, इसने एक महीने बाद बिल डिस्काउंट कराया है और अभी दो महीने, दो महीने के लिए ही जो है दो महीने का टाइम अभी बचा हुआ है, तो बैंक जो चार्जेस लगाएगा वो दो महीने के चार्जेस लगाएगा। ड्यू डेट में दो महीने का टाइम है ना, तो बैंक चार्जेस भी दो महीने के काटेगा, तो that will be sixteen hundred, ठीक है। तो ये पैसा seventy eight thousand four hundred rupees हमें मिल गया, being bill discounted with bank, ठीक है। On due date, due date आएगी चार जुलाई, नो एंट्री, इसको हम कोई एंट्री नहीं करेंगे क्योंकि हमें पैसा मिल चुका है, ठीक है। वाई की बुक्स में एंट्रीज क्या होंगी? वाई की बुक्स में वही एंट्रीज रहेंगी, purchase to, purchase to X, ठीक है। ये थोड़ा मैं रफली कर रहा हूँ क्योंकि बिल्कुल सेम है। फर्स्ट अप्रैल को एक्स टू बीपी एटी थाउजेंड और चार जुलाई को बीपी टू बैंक, ठीक है, BP to bank, that's it. बिल्कुल सिमिलर एंट्रीज है, इसमें कोई डाउट है तो पूछ लो, फिर आगे चलते हैं। हाँ जी, नेक्स्ट मैं करवा रहा हूँ आपको एंडोर्समेंट ऑफ बिल। देखिए क्वेश्चन थोड़ा सा यहाँ चेंज कर रहा हूँ। X sold goods to Y for rupees forty thousand, Y accepted a bill, bill for three months on on first of April twenty twenty one. The bill is endorsed, endorsed to Mister Vikram on fifth of April twenty twenty one. Bill met on maturity. इसका मतलब बिल की पेमेंट होगी। Pass journal entries for all. आपने सबकी जर्नल एंट्रीज करनी है। We, we have three parties, X who is a drawer, Y who is a drawee and Vikram who is a payee, ठीक है। एक्स ड्रॉअर, ये ड्रॉई और ये पेई हो गया। अब देखिए entry will be Y to sales चालीस हजार, आपने पूरी फॉर्मेट में करनी है entries, being good sold to Y. Fifth of April को, सॉरी फर्स्ट ऑफ अप्रैल को बिल आ गया, B R account debit to Y चालीस हजार, bill accepted by Y. Fifth April को ये बिल इसने विक्रम को दे दिया, तो बी आर चला गया, एंडोर्समेंट की एंट्री, बी आर गया किसके पास, विक्रम के पास। ठीक है, चार जुलाई को जब ड्यू डेट होती है नो एंट्री, क्योंकि अब पैसा विक्रम को मिलेगा, हमें नहीं मिलेगा। ठीक है, इसके बाद विक्रम को पकड़ ले, विक्रम को पकड़ लेते हैं। फर्स्ट अप्रैल को नो एंट्री, ठीक है, यहाँ पर भी नो एंट्री। इसकी फर्स्ट एंट्री कब होगी, फिफ्थ अप्रैल को होगी। इसको बिल मिला बी आर अकाउंट डेबिट कितने का, चालीस हजार का, किससे मिला, एक्स से मिला, तो ये एंट्री करेगा चालीस हजार की। इसके बाद चार जुलाई को सीधा इसको पैसा मिल गया, तो बैंक अकाउंट डेबिट चालीस हजार टू बी आर। इसके लिए तो बिल रिटेन टिल मेच्योरिटी का केस है, मतलब इसके लिए केस नंबर वन है, इसने बिल एंड तक संभाल के रखा है। ठीक है, अब आ गया वाई, वाई की बुक्स में एंट्रीज क्या होंगी, परचेज टू, इसको दूसरे मार्कर से कर लेते हैं, हम इसको कर लेते हैं, purchase account debit to X, चालीस हजार की परचेज करी। उसके बाद फर्स्ट अप्रैल को बीपी इशू करा, बीपी एक्सेप्ट करा, एक्स टू बीपी चालीस हजार। नेक्स्ट फिफ्थ अप्रैल को कोई एंट्री नहीं करेगा ये, ये सीधा चार जुलाई को एंट्री करेगा, that will be BP to bank चालीस हजार, दैट्स इट। इसमें कोई डाउट है तो पूछ लो। ठीक है, bill sent to bank for collection, X sold goods to Y, इसको थोड़ा सा मैं और अच्छा बना देता हूँ quality wise, for rupees one lakh.
Y accepted three bills on 1st April 2021 for rupees for rupees 50,000, 30,000 and 20,000 for 4 months, 3 months and 2 months respectively. ठीक है, these bills were sent on 5th April 2021 for collection to bank. All the bills, all the bills met on maturity. अब ये तीन बिल्स हैं, हमने तीनों को एक साथ ही बैंक में जमा करा दिया कि भाई कलेक्ट होते रहेंगे अपने आप जब भी होगा। पांच जर्नल एंट्रीज। अब इस केस में क्या होगा, इस केस में आप समरीज बनाएंगे। बी आर नंबर वन पचास हजार, ठीक है, फोर मंथ्स, फोर मंथ्स मतलब इसकी ड्यू डेट कब आएगी, एक अप्रैल से फोर मंथ्स कब हो-, कब होंगे, मई जून जुलाई अगस्त, चार अगस्त। बी आर नंबर टू तीस हजार, थ्री मंथ्स चार जुलाई, और बी आर नंबर थ्री बीस हजार, one month sorry two months चार जून। ठीक है, ये इनकी ड्यू डेट्स हैं, बस ये याद रखनी है, बाकी कुछ नहीं है क्वेश्चन में। एक्स की बुक्स में क्या एंट्रीज होंगी देखिए, first April Y to sales, एक लाख की सेल हो गई। फॉर सेफर साइड अब आपने क्या करना है, तीनों बिल्स को आप अलग-अलग नाम से रिकॉर्ड कर लो। बी आर वन डेबिट, ठीक है, या फिर बी आर वन ना लिख के ब्रैकेट में वन लिखो, सिर्फ अपनी इंफॉर्मेशन के लिए। फिर बी आर ब्रैकेट में टू अकाउंट डेबिट तीस हजार, वैसे सारे बिल बी आर में ही जाते हैं, बीस हजार, टू वाई एक लाख। ठीक है, बस अब क्या करना है आपने, पांच अप्रैल को इनको बैंक में कलेक्शन के लिए भेज देना है। और entry will be bill sent for collection account debit.
To B R one to B R two and to B R three सारे आपने बैंक में जमा करा दिए। ठीक है? लेकिन वो बैंक में भी पैसा नहीं आएगा, बैंक में तो ड्यू डेट पे ही आएगा। अब देखिए फ़र्स्ट ड्यू डेट कब आएगी? चार जुलाई। किसकी? बी आर थ्री की। तो entry will be bank account debit बीस हज़ार का बिल पहले मेच्योर होगा और entry will be bank account to bill send for collection account. Bill send for collection account clear होता रहेगा। अभी वो डेबिट पे खड़ा है ना, वो क्रेडिट होता रहेगा और सारा पैसा आपके बैंक में आ जाएगा वहाँ से। सेम एंट्री चार जुलाई को होगी थर्टी थाउज़ेंड से, और सेम एंट्री आपकी चार अगस्त को हो जाएगी फिफ्टी थाउज़ेंड से, बीइंग अमाउंट कलेक्टेड। इसमें कोई डाउट है तो पूछ लो। तो आज की क्लास हमारी डिसऑनर ऑफ़ बिल के ऊपर है बेसिकली। तो ऑनर ऑफ़ बिल तो सिखा दिया, बिल मेट ऑन मेच्योरिटी तो करा दिया। If bill does not met on maturity, अगर बिल की पेमेंट नहीं करता कोई तो क्या होगा? तो उसको हम बोलते हैं डिसऑनर हो जाना। जैसे चेक बाउंस होता है ना, ऐसे बिल भी बाउंस हो जाता है। तो क्या होगा उस केस में, एंट्रीज क्या होंगी वो डिपेंड करता है आप। Case one retain till maturity का केस है, ठीक है। मैं आपको शुरू से सारी चीजें बताऊँगा। रिटेन टिल मेच्योरिटी, इसमें ड्रॉअर एंट्री क्या करता है? ड्रॉअर की फ़र्स्ट एंट्री क्या होती है? B R account debit to drawee, जिससे भी बिल मिला उसका नाम। इसके बाद ये है बिल एक्सेप्टेड, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट एंट्री क्या होती है? नेक्स्ट एंट्री आती है on maturity. On maturity bill dishonour हो रहा है तो क्या करोगे? ड्रॉई को, ये एंट्री को रिवर्स मार दो, बी आर हो गया कैंसिल, ठीक है। अब हमने ड्रॉई से फिर से पैसा लेना है। पैसा मिल जाता तो कैश अकाउंट डेबिट, पैसा नहीं मिला मतलब ड्रॉई से भी पैसा लेना है। साथ ही साथ कई बार क्या होता है, जब हम ये बिल को जमा कराते हैं बैंक में तो बैंक वाले कुछ चार्जेस काट लेते हैं, भाई तुम्हारा बिल बाउंस हो गया है। तो अगर ऐसे कोई चार्जेस आपको देने पड़े हैं तो वो भी आप किससे लेंगे? ड्रॉई से लेंगे, जिसको हम बोलते हैं नोटिंग चार्जेस। आप बाउंसिंग चार्जेस भी बोल सकते हैं उसको, ठीक है। मतलब अगर दस हजार का बिल था और आपके सौ रुपए लगे नोटिंग चार्जेस पे, तो आप दस हजार सौ रुपए लेंगे। ये ड्रॉई का खर्चा है, आप रिकवरी करोगे बस, खर्चा आपका नहीं है। समझ आई बात? खर्चा आपका नहीं है। So this is the entry for dishonour.
याद रहे, हमने जैसे ही बिल बाउंस होगा हमने ड्रॉई को ही पकड़ना है, तो ड्रॉई तो डेबिट होगा ही होगा, चाहे केस कोई भी हो। अब आ जाते हैं हम सेकंड केस पे। अच्छा, अब इसमें ड्रॉई की एंट्रीज क्या होंगी? ड्रॉई क्या एंट्री करने वाला है? ड्रॉई एंट्री करता है ड्रॉअर टू बीपी, मैंने ड्रॉअर को बीपी दिया है ना। ऑन मेच्योरिटी, ऑन मेच्योरिटी अगर बिल डिसऑनर हो जाए, ऑन मेच्योरिटी अगर बिल डिसऑनर हो जाए तो एंट्री क्या हो जाएगी? Entry will be BP reverse, liability खत्म। अब हमने किसको पैसा देना है? ड्रॉअर को पैसा देना है, तो ड्रॉअर हमारी लायबिलिटी बन जाएगा। अगर दे देते तो टू कैश आया था या टू बैंक आया था, ठीक है, ड्रॉअर्स अकाउंट। अब ड्रॉअर बिल था दस हजार का, ड्रॉअर को हमें देने पड़ेंगे दस हजार सौ रुपए। क्यों? क्योंकि सौ रुपए हमारी गलती की वजह से हमें बाउंसिंग चार्ज लग गए उसको, तो उसको हम बोलते हैं नोटिंग चार्जेस। नोटिंग चार्जेस इसके अकाउंट में यहाँ डेबिट हो जाएँगे। आपने देखा ड्रॉअर ने कहीं भी रिकॉर्ड नहीं करा नोटिंग चार्ज, ड्रॉअर ने तो क्या दिखाया, मेरे बैंक से जो पैसा निकला मैं लूँगा ड्रॉअर ड्रॉई से, ठीक है, और ये अपने नोटिंग चार्जेस यहाँ रिकॉर्ड करेगा, because जिसकी गलती वो खर्चा रिकॉर्ड करेगा ऑन मेच्योरिटी। इसमें कोई डाउट है तो पूछ लो। Case two, discounting of bill का अगर केस हो, ये भी बहुत आसान है। पैसा तो हमें ड्रॉई से रिकवर करना ही करना है। डिस्काउंटिंग ऑफ बिल में क्या होता है, पहली एंट्री क्या होती है? पहली एंट्री होती है बी are to ड्रॉई, ठीक है, B R debit to drawee, first entry. इसके बाद नेक्स्ट एंट्री क्या होती है, डिस्काउंटिंग की। डिस्काउंटिंग की एंट्री क्या होती है, हम बैंक से पैसा ले चुके हैं, bank account debit to B R, right, और यहाँ हम डिस्काउंटिंग चार्जेस डेबिट कर देते हैं। हम बैंक से पैसा ले चुके हैं, अब ऑन मेच्योरिटी बैंक जाएगा किसके पास, ड्रॉई के पास, और ड्रॉई पैसे देने से मना कर देगा, तो बैंक किसको पकड़ेगा, बैंक तो हमें पकड़ लेगा और बैंक हमारे अकाउंट से वो पैसा काट लेगा। देखो बैंक ने हमारे अकाउंट से पैसे काट लिए, काट लिए ना, बैंक क्रेडिट हो गया, और ये सारा पैसा हम किससे रिकवर करेंगे, ड्रॉई से, ड्रॉइज अकाउंट डेबिट। कितना, जितना बैंक काटेगा। बैंक ने दस हजार काटा तो दस हजार रिकवर करेंगे, बैंक ने चार्जेस लगा दिए पांच सौ रुपए तो चार्जेस भी रिकवर करेंगे, ठीक है। तो यहाँ आप क्या लिखेंगे, including noting charges, including noting charges. अगर कोई बाउंसिंग चार्ज है तो आप वो भी रिकवर करेंगे इससे। जितना आपके बैंक से पैसा कटेगा वो सारा पैसा आप उससे रिकवर करेंगे, क्योंकि गलती आपकी नहीं थी, ठीक है। किसकी बुक में एंट्री हो रही है, ड्रॉअर की बुक में। ड्रॉई की बुक्स में सेम एंट्री जो पहले हुई थी वही होगी।
same as above. ठीक है, सेम एज अबव का मतलब ड्रॉअर की एंट्री मत कर देना, drawer to BP, BP noting charges to drawee, drawers account. Drawee की बुक में कोई चेंज नहीं है, ड्रॉअर, ड्रॉई ने पैसा देना है, इसमें कोई डाउट है तो पूछ लो। हाँ जी, अब आता है bill is endorsed to third party. When bill is endorsed, जब आपने बिल को एंडोर्स कर दिया तब क्या होगा? देखिए एंडोर्समेंट में क्या होता है, ड्रॉअर क्या एंट्री करता है, पहले उसको बिल मिलता है बी आर टू ड्रॉई, फिर उसके बाद वो क्या करता है, एंडोर्समेंट, एंडोर्समेंट करता है, किसी और को दे देता है वो बिल। एंडोर्समेंट की एंट्री क्या होती है, endorsee, endorsee's account debit to B R, ये बी आर उसने किसी और को दे दिया। ठीक है, लेट से ड्रॉई का नाम है वाई और इसका नाम है रमाकांत, एंडोर्सी का नाम है रमाकांत। ठीक है जी, अब ऑन मेच्योरिटी हमने गेट खोला तो हमारे गेट पे कौन खड़ा हुआ मिलेगा, रमाकांत मिलेगा या नहीं मिलेगा? क्या कहते हो भाई, आंसर दो, मिलेगा नहीं मिलेगा? मेच्योरिटी पे जब हम गेट खोलेंगे तो हमारे गेट पे कौन खड़ा हुआ मिलेगा, रमाकांत। और रमाकांत क्या कर रहा होगा, गुस्से में होगा, क्या कहेगा, तुमने जो मुझे बिल दिया था वो बाउंस हो गया, तो अब रमाकांत को हमें पैसे देने पड़ेंगे। ठीक है, और लेंगे किससे, ड्रॉई से, तो entry will be drawee's debit. Drawee तो हर केस में डेबिट ही हो रही है, ड्रॉई से तो पैसा लेना ही लेना है, इंक्लूडिंग नोटिंग चार्जेस। और ये पैसा लेकर किसको देना है हमें, रमाकांत को देना है, तो एंडोर्सीज अकाउंट। ठीक है, तो आप याद रखेंगे वाई से लेकर रमाकांत को देना है, कितना देना है, चार्जेस समेत, including noting charges, including noting charges. ठीक है जी, ड्रॉई की बुक्स में सेम एंट्रीज होंगी, no change, drawee's books no change. ठीक है जी, अब केस फोर कर लेते हैं, फिर मैं दोबारा से एक्सप्लेन कर दूँगा, जिसके डाउट्स होंगे वो ले लूँगा। बिल सेंड फॉर कलेक्शन का केस होगा तो क्या होगा, एंट्री क्या होती है, B are to drawee, right. इसके बाद नेक्स्ट एंट्री क्या होती है, सेंड फॉर कलेक्शन की एंट्री क्या होती है, bill send for collection account debit to B R. अब on maturity, on maturity dishonour हो गया, ठीक है, अब क्या होगा, पैसा किसमें आना था, bank bill send for collection on credit होता है, क्रेडिट क्रेडिट हो जाएगा, पैसा तो आएगा नहीं इसमें। Bill send for collection account हम खत्म कर देंगे और डेबिट किसको करेंगे, ड्रॉई को। ड्रॉई से रिकवरी करनी है तो ड्रॉई तो हर केस में डेबिट होना ही होना है। ठीक है, साथ ही साथ अगर हमारे बैंक से कोई पैसा निकला है नोटिंग चार्जेस, तो वो भी हम लेंगे। ठीक है, this is for noting charges. अगर बैंक ने हमसे कोई चार्ज काटा तो हम वो लेंगे। इसमें कोई डाउट है तो पूछ लो।